नमस्कार साथियों, जय हिंद, जय भारत। स्वागत है आप सभी का allexamplace पे। मैं हूं Rohit Khera, founder of allexamplace. दोस्तों बहुत ही बढ़िया खुशखबरी आप लोगों के लिए। जी हां, mp police कांस्टेबल का rulebook आ चुकी है, उसी पे मैं ये वीडियो बना रहा हूं। पूरा डिटेल में आपको मैं बताऊंगा कि इस rulebook में क्या-क्या मेंशन है, आयु कितनी होने वाली है, सिलेबस में कोई बदलाव हुआ है क्या, या फिर छूट मिली है, या फीस बढ़ी है कि नहीं बढ़ी, पूरा का पूरा इस वीडियो में आपको डिटेल रहेगी। पोस्ट भी मैं आपको बताऊंगा कि इसमें कुल कितनी पोस्ट है, पूरा डिस्कशन इस वीडियो में करेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं mp police की संपूर्ण जानकारी के साथ। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं आपकी जो मेन तिथियां हैं, फॉर्म भरना कब से चालू होगा, तो बच्चों 31 दिसंबर से फॉर्म चालू होगा। कब से? 31 दिसंबर से फॉर्म चालू होगा। फॉर्म भरने की अंतिम तिथि जो है बच्चों वो है 14 जनवरी। इसी प्रकार संशोधन की तिथि है 19 जनवरी। अगर आपने फॉर्म 14 तक भर दिया तो ठीक है, नहीं तो उसके बाद फॉर्म नहीं भरेगा। अगर कोई फॉर्म में गलती हो गई है तो उसको आप 19 तारीख तक बच्चों सुधार सकते हैं। फीस की बात करूं तो अनारक्षित वर्ग के लिए फीस जो है दो पेपर की होगी 800 रुपए। दो पेपर मतलब जो बच्चे रेडियो वाला पेपर भी देना चाहते हैं और जीडी वाला भी देना चाहते हैं उनके लिए आपकी फीस होगी 800 रुपए। जो केवल जीडी वाला देना चाहते हैं उनकी फीस होगी 600 रुपए। यही कैटेगरी के लिए, कैटेगरी जो एससी से है, एसटी से है, ओबीसी से है, है ना, या फिर पीएच से डिटेन वो करता है, उनके लिए बच्चों दो पेपर का 400 है और एक पेपर का कितना है 300 रुपए है। इसके साथ साथ दे रखा है कि 60 रुपए पोर्टल चार्ज mp police उसका और यूजर आईडी 20 रुपए देना पड़ेगा। कुल मिला के आपका 70 रुपए एक्स्ट्रा चार्ज भी लगेगा। इसके साथ साथ एग्जाम की जो तिथि है वो है 6 मार्च। 6 मार्च दो पाली में है। देखिए पहली पाली 7 से 8 बजे आपको जाना पड़ेगा, 9 से 11 का एग्जाम है, 2 घंटे का। दूसरी पाली है 3 से 5 में, 6 तारीख को एग्जाम रहेगा, है ना। इसके अलावा ये तो आपकी एग्जाम की वो हो गई। अब बात करते हैं बच्चों इसी में कि आयु कितनी है। बहुत बच्चों को आयु को लेके कम वो है कंफ्यूजन, तो बता दूं 1 अगस्त 2020 को डिसाइड होगी आयु आपकी। 1 अगस्त 2020 को अगर आप 18 से कम हैं और 33 से अधिक नहीं होना चाहिए। ये जो खुली भर्ती है ना, सीधी भर्ती के लिए ये 18 से 33 दे रखा है, 18 से 33 दे रखा है खुली भर्ती, मतलब दूसरे राज्य वाले जो मेरे भाई बहन है वो भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन उनकी एज 18 से 33 में होनी चाहिए। यही हमारे महिला जो है, महिला आवेदक अनारक्षित वर्ग की कोई भी हो उनके लिए 18 से 38 है, 5 वर्ष की छूट रहेगी। ऐसे ही पुरुष आवेदक जो भी हमारे यहाँ के, है ना, आरक्षित वर्ग और उसमें आ जाएंगे, अनुसूचित जनजाति में आ जाएंगे, ओबीसी में आ जाएंगे, या फिर आप शासकीय निगम मंडल या नगर सैनिक हैं, तो उनके लिए भी बच्चों पांच वर्ष की छूट दी जाएगी। ये पांच वर्ष का छूट प्रदान किया जाएगा। जो खुली रेस में भाग लेंगे उनके लिए मैक्सिमम तैंतीस है, भूतपूर्व सैनिक को पांच वर्ष की छूट रहेगी, उनकी थर्टी एट रहेगी। तो काफी मेरे भूतपूर्व सैनिक स्टूडेंट हैं, वो पूछते हैं हमेशा, तो मैं इनको कंफर्म कर देता हूं, पांच साल की आपको छूट है, थर्टी एट है, है ना। इसी प्रकार न्यूनतम अर्हता की बात करें तो जीडी के लिए बच्चों आपको टेंथ भी चलेगा, ट्वेल्थ भी चलेगा, अगर आपकी कैटेगरी कैसी है, जनरल कैटेगरी है। यही अगर आप अनुसूचित जनजाति से हैं, एसटी से हैं, तो आपको आठवीं पास कम से कम होना है। एसटी के हैं तो आपकी आठवीं चलेगी, लेकिन आप जनरल, ओबीसी, एससी से हैं तो आपकी कम से कम बच्चों क्या होनी चाहिए, दसवीं होनी चाहिए। अगर आप किसके लिए भर रहे हैं, ग्राउंड ड्यूटी के लिए भर रहे हैं, अगर ग्राउंड ड्यूटी के लिए भर रहे हैं। इसी प्रकार अगर बच्चों आप लोग अप्लाई कर रहे हैं रेडियो वाले पद के लिए, मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूं ताकि आपको और क्लियर हो जाएगा। देखिए, अगर आप रेडियो वाले पद के लिए अप्लाई कर रहे हैं, रेडियो वाले पद के लिए, तो उसके लिए आपको ट्वेल्थ होना चाहिए, साथ में आईटीआई दे रखा है, दो वर्ष का जो कोर्स होता है एनसीवीटी एसटीवीटी का आईटीआई वाला, ये हो सकता है तो ये हो, उसमें भी पाठ्यक्रम दे रखा है बच्चों, इलेक्ट्रॉनिक्स कंप्यूटर में होना चाहिए, इंफॉर्मेशन में, है ना, ये अगर आपको दे रखा है, फॉर एग्जाम्पल उसने दे रखा है इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक हो, मैकेनिक रेडियो टेलीविजन हो, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक हो, अगर इसमें है तो भर सकते हो। इसके अलावा आपके पास, इसके अलावा आपके पास तीन वर्ष का जो डिप्लोमा होता है बच्चों, डिप्लोमा जो बच्चे करते हैं तो डिप्लोमा वाले भी भर सकते हैं। उसमें भी डिप्लोमा में देखिए कौन कौन सा होना चाहिए, इलेक्ट्रिकल है, इलेक्ट्रॉनिक है, इलेक्ट्रॉनिक टेलीकम्युनिकेशन है, इंस्ट्रूमेंटेशन है, कंप्यूटर साइंस है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, ये हो सकता है। इसके अलावा आपके पास अगर डिग्री भी है बच्चों, डिग्री है ना, इंजीनियरिंग की डिग्री है अगर आपके पास, तो वो भी भर सकते हैं। ब्रांचेस वही हैं, electronics communication, instrumentation, electrical, electronics engineering, computer science और आईटी, है ना, ये आपको दे रखा है। इसके साथ साथ कंप्यूटर पर हिंदी, इंग्लिश, अंग्रेजी का टाइपिंग ज्ञान होना चाहिए, ये भी आपको दे रखा है। अगर ये चीज है तो आप रेडियो वाली पोस्ट जो है ना उस पर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसी प्रकार बच्चों बात करते हैं यहां पर आपकी हाइट क्या होगी। भाई आपका रिटर्न हो जाएगा, रिटर्न के बाद आपका क्या होगा, आपका फिजिकल से पहले आपका चेक होगा हाइट वाइट। तो हाइट की बात करें तो बच्चों हाइट कितनी होगी वो मैं आपको बता देता हूं। तो देखिए पुरुषों के लिए हाइट है एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर, 168 सेंटीमीटर, सीना फुला के इक्या, बिना फुला इक्यासी और फुलाने के साथ छियासी। इसी के साथ साथ आपका जीडी के लिए, जीडी के लिए जो है आपका अनुसूचित जनजाति का एसटी का जो है उसमें छूट रहेगी पुरुषों को 160 है केवल हाइट, उसके लिए 160 है। महिलाओं की 155 है, सीना उनके लिए लागू नहीं, एसटी की महिलाओं के लिए भी 155 है, है ना। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है, हाइट का भी फैक्टर है। कई बच्चों को डाउट होता है हाइट कितनी होगी, तो एक सौ अड़सठ और 160 अगर आप किससे बिलोंग करते हैं, एसटी से बिलोंग करते हैं। महिलाओं के लिए 155 कर दी गई है। इसी के साथ साथ बच्चों वेतन की बात कर लूं, कई बच्चों को लगता है सर पैसा कितना कमाएंगे पुलिस में आके, तो वेतन जो है 19,500 से बासठ हजार, 19,500 से 62,000 की एक रेंज होती है, उसमें से आपको मिलेगा, इतना आपका वेतन होगा, है ना। ठीक है, ये वेतन की बात हो गई। बात करते हैं पेपर कैसा होगा सर। पेपर ऑनलाइन होगा, कई बच्चों का डाउट रहता है सर ऑफलाइन होगा, फिजिकल पहले होगा, नहीं, पहले पेपर होगा, ऑनलाइन पेपर होगा। प्रथम पेपर जो कि समस्त उम्मीदवारों को देना है, चाहे वो जीडी के लिए अप्लाई कर रहा हो, चाहे वो रेडियो के लिए अप्लाई कर रहा हो। तो पहला पेपर दोनों को देना होगा जो कि दो घंटे का होगा और सौ प्रश्न होंगे। इसी प्रकार दूसरा पेपर जो होगा बच्चों, केवल उनको देना है जो रेडियो पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं। रेडियो वालों के लिए आपको एक पेपर एक्स्ट्रा देना होगा, दो घंटे का, सौ प्रश्न रहेंगे इसमें भी, है ना। ये पेपर की बात हो गई। पहला पेपर जो कॉमन है वो आपको मैं बता देता हूं, जिसमें सामान्य ज्ञान, तार्किक ज्ञान 40 का, बौद्धिक क्षमता, मानसिक अभिरुचि 30 की, ये तो ऑलरेडी बच्चों मैं आपको बता चुका हूं। विज्ञान अंक गणित 30 का, टोटल 100 मार्क्स, 100 क्वेश्चन, दो घंटे का होगा, है ना। तो ये तो आपको ऑलरेडी मैं बहुत सारे वीडियो ला चुका हूं, इस पे आप देखिएगा, आपको ऊपर डिस्क्रिप्शन में यहां पर बटन पे भी आपको वीडियो देखने को मिल जाएंगे वो वाले। इसके साथ तैयारी कैसे करनी है सर, तो मैं आपके लिए बच्चों केवल और केवल आपके लिए लेके आया हूं हमारे कोर्सेज पे MP कांस्टेबल पे 50% ऑफ। जी हां, 50% ऑफ, मात्र और मात्र 550 रुपए में संपूर्ण कोर्स की तैयारी ऑनलाइन करवाई जाएगी। टेस्ट सीरीज से लेके live class plus video lecture, PDF, study material आपको पूरा उपलब्ध करवाया जाएगा। इस कोर्स की कीमत 1100 है, लेकिन हमारे हमारे आपके लिए प्यार को देखते हुए इस कोर्स को केवल और केवल 50% ऑफ कर दिया गया है। लेकिन यही चीज याद रखिएगा, ये 1 जनवरी तक है बच्चों, 1 जनवरी तक ये ऑफर है, वैलिड बच्चों के लिए जो एकदम सीरियस है, एकदम पढ़ना चाहता है, तो उनके लिए ऑफर है। 500 स्टूडेंट के लिए ये ऑफ कर दिया है 50%, 1 जनवरी और 500 स्टूडेंट्स। अगर ये दोनों में से कोई भी पहले हो जाएगा तो इसकी फीस फिर से 1100 कर दी जाएगी। तो जिन्हें भी ज्वाइन करना है नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, या फिर आप मेरा नंबर ले सकते हैं, इस पे आप कॉल करके भी जानकारी ले सकते हैं, पूछ सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। ये मेरा नंबर है। इसके अलावा एक नंबर और दे देता हूं, आप इस पे भी आप पूछ सकते हैं, जानकारी ले सकते हैं हमारे कोर्स के बारे में। डेमो भी उपलब्ध है, आप देखिएगा। काफी बच्चों को allexamplace परिवार ने अभी तक सिलेक्शन दिया है बहुत सारे विभिन्न विभिन्न एग्जाम्स में। तो आप भी आइए, हमारे परिवार को ज्वाइन कीजिए। इसके साथ साथ मैं आपको और डिटेल बता देता हूं इसमें और क्या होना है।
इसके बाद बच्चों फिजिकल होगा, रिटर्न होने के बाद फिजिकल में देखिए आपका क्या है, जीडी के लिए दो मिनट पैंतालीस सेकंड में 800 मीटर गोला फेंक 19 फीट 7.26 का गोला होगा, लंबी कूद 13 फीट। महिलाओं के लिए चार मिनट 15 फीट होगा, गोला चार किलो का हो जाएगा, लंबी कूद 10 फीट की हो जाएगी। हमारे भूतपूर्व सैनिकों के लिए तीन मिनट पंद्रह सेकंड का टाइम है, गोला पंद्रह फीट फेंकना है, सात किलो दो सौ साठ ग्राम का गोला होगा और लंबी कूद दस फीट की होगी। इसी प्रकार हमारे होमगार्ड भाइयों के लिए तीन मिनट पंद्रह सेकंड, गोला सत्रह फीट फेंकना है, सात किलो दो सौ साठ ग्राम का होगा और बारह फीट होगी हमारी क्या, बारह फीट होगी बच्चों <clears throat> लंबी कूद। इसी प्रकार रेडियो के लिए भी देख लीजिए, रेडियो में दो मिनट पैंतालीस सेकंड ही है, उन्नीस फीट ही है, बारह फीट तेरह से कर दी गई है, बस एक फीट का डिफरेंस है यहां पर रेडियो वालों को। महिलाओं के लिए चार फीट पंद्रह फीट गोला फेंक, दस फीट चार मिनट में आठ सौ मीटर, पंद्रह फीट आपका गोला और दस फीट बाकी लगभग सेम है। देखिए भूतपूर्व सैनिक के लिए भी तीन मिनट पंद्रह सेकंड, पंद्रह फीट और पंद्रह फीट, दस फीट और दस फीट, ये रेडियो के लिए है, थोड़ा सा चेंज है यहां पर फिजिकल में बस, है ना। अब आपको दौड़ के लिए बच्चों एक ही मौका मिलेगा, एक बार में आपको दौड़ क्वालिफाई करनी है। इसी प्रकार आपको तीन अवसर दिए जाएंगे लंबी कूद के और गोला फेंक के, है ना। लंबी कूद और गोला फेंक के आपको तीन अवसर दिए जाएंगे, जो 800 मीटर पार करेगा उसको ही गोला फेंक और लंबी कूद करवाई जाएगी। इसी के साथ साथ बच्चों ये जानकारी थी, होपफुली आप लोगों को समझ में आ गया हो कैसे करें एग्जाम की तैयारी, महत्वपूर्ण किताबें कौन सी होंगी सर, ये सब वीडियो मैं बच्चों ऑलरेडी बना चुका हूं। सिलेबस क्या होगा सर, डिटेल सिलेबस बताइए, एक से क्या होगा। तो बच्चों आज ही मैंने वीडियो अपलोड किया है जीके सिलेबस का, कोई भी आप यूट्यूब चैनल सर्च कर ले आपको कहीं नहीं मिलेगा जीके का सिलेबस कि mp police कांस्टेबल में जीके का सिलेबस क्या है, कोई नहीं बताएगा। आज ही वीडियो मिला है, आप देखिएगा डिस्क्रिप्शन में, या फिर जिस बच्चे को सिलेबस का वीडियो चाहिए, पीडीएफ चाहिए, तो मुझे व्हाट्सएप भी कर सकता है और हमारे ऐप को डाउनलोड कर ले, वहां पर भी वो वीडियो अपलोड है और आपके लिए दिखाने के लिए वहां पे कर दिया गया है। तो आप वहां पर यह भी देख सकते हैं कि रीजनिंग की कैसे करें तैयारी, इंपॉर्टेंट किताबें कौन सी होंगी मैथ्स की, रीजनिंग की, साइंस की। इसी प्रकार बच्चों और भी वीडियो मैं आपके लिए लेते आऊंगा, जैसे हमेशा लेते आ रहा हूं। 2017 से लगातार allexamplace परिवार आपके साथ है। चलिए, तो आपके लिए भविष्य के लिए बहुत बहुत बधाई। आप लोग बस लग के मेहनत करें, जल्दी से मिलते हैं। इसी प्रकार जाते जाते आपको बस मैं एक छोटा सा शेर <clears throat> कहना चाहूंगा, या कहूंगा मोटिवेशन देना चाहूंगा कि वो जो शोर मचाते हैं भीड़ में, भीड़ बनकर रह जाते हैं। वो जो शोर मचाते हैं भीड़ में, भीड़ बनके रह जाते हैं। वो पाते हैं जिंदगी में कामयाबी जो खामोशी से अपना काम कर जाते हैं। जी हां, तो मैं उन बच्चों को बहुत बहुत शुक्रिया कहूंगा कि जो हमारे साथ शुरू से बने रहे और अपनी प्रिपरेशन को चांद चांद लगाते रहे। उनका गारंटेड सिलेक्शन होगा। जो बच्चे हमारे साथ शुरू से बने हैं, चाहे वो पेड वाले बच्चे हों चाहे वो फ्री वाले बच्चे हों, मेरा सपोर्ट उनके साथ हमेशा है। रात हो दिन हो, दिन रात क्लास चलेगी यहां पर आपकी mp कांस्टेबल की। केवल और केवल एक ही नाम, allexamplace, allexamplace. चलिए, तो बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं जल्दी। Thank you बच्चों।